दोस्तों, मेरा नाम indravijay है और मैं VIDHAN LAW CLASSES के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको एक महत्वपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूं। आप लोगों को पता होगा कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा लगभग 20 पिटीशन को डिसाइड किया जाना था और उस पिटीशन के डिसाइड होने के बाद जो है मध्य प्रदेश civil judge prelims 2022 का रिज़ल्ट घोषित किया जाना था, परंतु मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा वो पिटीशन डिसाइड नहीं की गई और सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये आदेश दिया गया था कि 29 फेब तक मध्य प्रदेश हाई कोर्ट को मध्य प्रदेश civil judge के प्रीलिम्स का रिजल्ट देना है, परंतु ऐसा नहीं हो सका। इस संदर्भ में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा समय बढ़ाए जाने के लिए एमए अर्थात मिसलिनियस एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट में समय बढ़ाने के लिए लगाई गई थी, जिसके द्वारा मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा मध्य प्रदेश civil judge प्रीलिम्स का रिजल्ट घोषित करने के लिए चार हफ्तों का समय मांगा गया था और सुप्रीम कोर्ट पर में इस चीज़ पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान जो है मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा चार हफ्तों के समय की मांग की गई, जिस पर जो विरोधी पक्षकार थे, मतलब छात्रों की ओर से जो पैरवी कर रहे थे, उन्होंने अपना पक्ष रखा, जिसमें उन्होंने बोला कि आपके द्वारा इंटरिम रिलीफ दी जा चुकी है, उस इंटरिम रिलीफ को ही आप अंतिम कर दीजिएगा, जिस पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह कहा गया कि क्वालिफिकेशन को डिसाइड करने का अधिकार मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के पास ही है और उसको केवल और केवल मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ही डिसाइड कर सकती है। इसी के साथ ही साथ माननीय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा मध्य प्रदेश हाई कोर्ट को मध्य प्रदेश civil judge प्रीलिम्स 2022 का रिजल्ट घोषित करने के लिए चार हफ्तों का समय दे दिया गया और मिसलिनियस एप्लीकेशन को मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के पक्ष में निर्णीत करते हुए समय बढ़ा दिया गया है और मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के फेवर में ही डिसीजन दिया गया है। ऐसी और जानकारी प्राप्त करने के लिए जुड़े रहिए VIDHAN LAW CLASSES से। Thank you.